पुरुषोत्तम मास मलमास के कारण इस साल सावन दो माह का होगा। सावन चार जुलाई से आरंभ हो रहा है और 31 अगस्त को समाप्त होगा। कुल उनसठ दिनों तक सावन मास रहेगा। अधिक मास 18 जुलाई बुधवार से 16 अगस्त गुरुवार तक रहेगा। इस साल यह पवित्र श्रावण माह बहुत सारे शुभ संयोग और योगों को लेकर आ रहा है। विद्वान आचार्य के अनुसार बुध व शुक्र के संयोग से लक्ष्मी नारायण योग, सूर्य व बुध की युति से बुधादित्य जैसा राजयोग बन रहा है। साथ ही गजकेसरी योग और शश योग का भी निर्माण हो रहा है। आचार्य प्रणव मिश्रा ने बताया कि सावन का महीना भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। अगर इस महीने में उनकी विधि विधान से पूजा अर्चना की जाए तो शिव जी को बहुत जल्दी प्रसन्न किया जा सकता है। भगवान शिव के तमाम भक्त अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए सावन भर उनकी विशेष पूजा करते हैं। डॉट आठ सोमवारी। नौ मंगला गौरी व्रत रखा जाएगा। ऐसा माना जाता है कि सावन के महीने में भगवान शंकर की आराधना और जलाभिषेक करने से मनुष्य की सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। ऐसा माना जाता है कि सावन के महीने में भगवान शंकर की आराधना और जलाभिषेक करने से मनुष्य की सभी तरह की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस बार सावन के महीने में आठ सोमवार के व्रत और नौ मंगला गौरी व्रत रखा जाएगा। शिवपुराण में लिखा गया है कि दक्ष पुत्री सती ने जब अपने प्राणों को त्याग दिया था तो महादेव दुख में इतने डूब गए थे कि घोर तप में लीन हो गए थे। तब माता सती ने पर्वतराज हिमालय पुत्री पार्वती के रूप में जन्म लिया और महादेव को पति के रूप में पाने के लिए कठोर तप किया। उनकी इस कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर महादेव ने उनकी मनोकामना को पूरा किया और इसके बाद ही महाशिवरात्रि पर उनका माता पार्वती के साथ विवाह हुआ। इस तरह ये महीना शिवजी और माता पार्वती के मिलन का महीना माना जाता है, इसलिए ये महीना भगवान शिव और माता गौरी दोनों को प्रिय है। इन चीजों के चढ़ावे से मिलेंगे ये लाभ। गंगाजल, शिवलिंग का गंगा जल से अभिषेक करने पर सुख समृद्धि आती है। डॉट केसर, शिवलिंग पर केसर से अभिषेक करने पर शिवकृपा की प्राप्ति होती है। डॉट गन्ने का रस, आर्थिक परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए गन्ने के रस से करें अभिषेक। युल इत्र, मानसिक तनाव दूर करने के लिए इत्र से करें शिवजी का अभिषेक। युल दूध, दूध चढ़ाने से संतान की प्राप्ति होती है। डॉट दही, शिवलिंग पर दही से कार्यों में बाधाएं दूर होती हैं। डॉट घी, अच्छी सेहत के लिए सावन के महीने में करें घी से भोलेनाथ का अभिषेक।